अटली खबर यूपी की जनबत अयोध्या से है जहां बीका पुर्तेहसेल छेत्र के निसाद बस्ती मउग ग्राम में दुर्गा प्रतिमा इस्थापित करके भक्ती भाव से पूजा अर्चन का काम जारी है इस दोरान मच्वा समुदाय के अनेक लोग माता की भक्ती में लीद दिखाई दिये ग्राम प्रधान परसुराम मिसाद ने जानकारी देते हुए बताया कि कई पेडियों से परंपरागत रूप से मनाई जाने वाली दुर्गा पूजा राम लीला मंचन के साथ धून धाम से मनाई जा रही है वहीं दूसरी और दुर्गा पूजा समित के प्रबंधक राम सहाई ने बताया कि दुर्गा पूजा की परंपरा है और यह परंपरा कई दसकों से चली आ रही है उन्होंने बताया कि दुर्गा पूजा के साथ साथ राम लीला मंचन जो इस्थानिय कलाकारों द्वारा ही किया जाता है जिसमें आज पास छेत्रों के भारी भरकम लोग सामिल होकर मा की पूजा के साथ साथ राम लीला मंचन का भी आनद उठाते हैं राम लीला समीती के डारेक्टर crashing ने यह बताया है कि राम लीला में गाओं की यवाओं को प्रेडित किया जाता है जिससे बाहरी कलाकारों की अवस्यक्ता नहीं पड़ती मैं तो सबसे पहले जो है आज यहां पे नौरात्र के आउसर पे हमारे ग्राम सभा में जो मादुद्गा का अस्थापना हुआ है और हम लोग और हमारे बुर्जगों ने जो भी आँके हमारे पुराने बुर्जगों थे उनके और काफी समय से यहां पे माता जी का अस्थापना करते हैं और चला रहा है और उसी के उद्देश से जो भी आगे पीड़ी है धूम धाम से नौरात्र का पर्व हम पूरे ग्राम सभा सहमति के साथ पूरे ग्राम सभा यहाँ पे कठा होते हैं साम को और धूम धाम से मनाते हैं और यह अभारी हैं कि जो आप अपना देते हैं और इन कमेटी को जो भी ड्रामे की कमेटी है और दुर्गा पूजा समित है राम लिला समित है मैं सभी को नौरात्र के पर्व पे मैं ग्राम सभा की तरफ ते हर दिख सुब कामना देता हूँ और मात किरपा करता हूँ कि हमेशा ऐसे आने वाले समय में भी ऐसे अपना भाई चारा चलता रहे